Hello friends, welcome to edu hub online classes. Friends, आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा कि राजस्थान विद्या संबल योजना इसकी दोबारा से विज्ञप्ति जारी होगी। एक लाख पद अभी रिक्त है फ्रेंड्स, उस पर बीडी कल्ला जी का बड़ा बयान आया है। उन्होंने दोनों बातें ही बताई है कि यह विज्ञप्ति क्यों रोकी गई और इस विज्ञप्ति को दोबारा से क्यों लाना जरूरी है। तो पूरा वीडियो ध्यान से जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, बीडी कल्ला जी से पहला सवाल पूछा गया कि शिक्षक भर्ती परीक्षा के बाद के पद क्या और बढ़ाए जाएंगे। पहले शिक्षक भर्ती परीक्षा की बात हुई उनसे, तो रीट भर्ती परीक्षा के बारे में उन्होंने कहा कि पहले छियालीस हजार पाँच सौ पदों पर शिक्षकों की भर्ती की जा रही थी। इसके बाद छात्रों की मांग को देखकर हमने रिव्यू किया और पंद्रह सौ पद बढ़ाकर अड़तालीस हजार पदों पर यह भर्ती करवाई जा रही है। साथ ही उन्होंने ये बात भी बता दी कि इस बार और भर्ती प्रक्रिया में बढ़ोतरी नहीं होगी, युवाओं को इसी अड़तालीस हजार पोस्ट से ही संतुष्टि करनी पड़ेगी। दोबारा उनसे सवाल पूछा गया कि नब्बे हजार टीचरों की भर्ती निकाली गई थी, लेकिन इसे बीच में ही रोक दिया गया, क्या फिर से यह प्रक्रिया शुरू होगी? जैसे, तो उनका जवाब क्या था बीडी कल्ला जी का कि जैसे कॉलेज में पीरियड पढ़ाने के लिए टीचर्स की नियुक्ति की जाती है, उसी तर्ज पर स्कूलों में भी रिक्त चल रहे पदों पर टीचर्स की नियुक्ति यानी कि गेस्ट फैकल्टी की नियुक्ति की जाएगी। वो भी किसके तहत? विद्या संबल योजना के तहत की जा रही थी। यह परमानेंट या संविदा भर्ती नहीं थी, यह केवल स्टाफ गैप अरेंजमेंट था। ये बात उन्होंने एकदम क्लियरली कहा, ये कोई संविदा या परमानेंट वैकेंसी नहीं थी। लेकिन जैसे ही आवेदन की प्रक्रिया शुरू हुई, इसको लेकर कई तरह की आपत्तियां लगाई गई। कुछ लोग चाहते थे कि इसमें भी रिजर्वेशन दिया जाए और कुछ लोग परमानेंट पोस्टिंग देने की मांग कर रहे थे। इन दोनों वजह से क्या हुआ कि आपकी यह भर्ती रुकी है। अब इस प्रक्रिया को हमने रिव्यू के लिए वित्त विभाग के पास भेजा है। वहां से जैसे ही हमें स्वीकृति मिल जाएगी, नए सिरे से गेस्ट फैकल्टी योजना शुरू कर दी जाएगी। आपको मैं ये भी बता दूं कि वास्तव में स्कूलों के अंदर बहुत ज़्यादा जो पद है वो रिक्त चल रहे हैं, इस वजह से ये भर्ती आनी भी चाहिए। अंग्रेजी माध्यम स्कूल के अंदर दस हजार संविदा शिक्षकों की होगी भर्ती। अंग्रेजी मीडियम की बात करें तो दस हजार संविदा शिक्षकों की भर्ती होगी, उनको सोलह हजार नौ सौ रुपये वेतन भी दिया जाएगा। क्या है ये?
गवर्नमेंट की जो English medium school Mahatma Gandhi school चल रहे हैं वहाँ पर दस हज़ार शिक्षकों की भर्ती होगी और किस पे सोलह हज़ार नौ सौ रुपये उनको सैलरी दी जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कि झुंझुनू में 61, अजमेर में 52 स्कूल्स हैं, अलवर में 95, बांसवाड़ा में 24 और बारह के अंदर बारह के अंदर 24 स्कूल है। तो इस तरह से यहाँ स्कूलों की लिस्ट दी गई है। यहाँ पर सीट वैकेंट है और यहाँ यहाँ पर भरने के लिए दस हजार शिक्षकों की यहाँ पर भर्ती की जाएगी। शिक्षकों के रिक्त पदों से पहले ही परेशानी चल रही थी और अब जो है शिक्षा व्यवस्था पूरी की पूरी बेपटरी पे चल रही है, क्योंकि शिक्षकों की भर्ती नहीं हो पा रही है। अब देखो यहाँ पर एक और बात बताई गई है कि अब विश्वविद्यालयों में भी विद्या संबल से लेंगे अस्थायी शिक्षक, यानी कि यूनिवर्सिटी कॉलेज के अंदर भी विद्या संबल योजना को लागू किया जाएगा, अधिकतम साठ हजार मानदेय। तो दोस्तों ये बात तो मान के चलो कि आपकी विद्या संबल योजना जो एक बार रुकी है उसकी दोबारा से विज्ञप्ति जल्द ही जारी होगी और क्यों रुकी है उसका रीजन भी बताया है बीडी कल्ला जी ने, और दोबारा से जल्द ही विद्या संबल योजना लागू किया जाएगा, जिससे जो भी प्रॉब्लम्स आ रही है, जो भी रिक्त पद है उसको एक बार भरा जाएगा।